भी दिख रही है लेकिन <laughs> रिजल्ट्स में वो कन्वर्ट नहीं हो रहा है।
अब वो छोटा धंधा वैसे बाय the way JLR LR का गेम ज़्यादा
actually इनफैक्ट यहाँ पर अगर आप ब्रेकअप देखेंगे ना तो सीवी और पैसेंजर व्हीकल के बिजनेस में ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन कंसोलिडेटेड बेसिस पर क्लियरली वो प्रेशर देखने को मिला है। तो रेवेन्यू में आप देख रहे हैं करीब 30 परसेंट तक का इजाफा, आंकड़ा 79,611 करोड़ पर। एक्सपेक्टेशन थी कि 80,000 करोड़ के ऊपर का ये आंकड़ा देखने को मिलेगा। तो लार्जली यही हुआ है कि बाजार उम्मीद ज्यादा कर रहा था और नंबर्स उतने उम्मीद के मुताबिक नहीं आए हैं, तो रेवेन्यू एक मिस है। लेकिन जो बड़ा धक्का लग रहा है वो दरअसल लॉस के आंकड़े से लग रहा है। लॉस पिछले तिमाही में भी था, लॉस 4,441 करोड़ से घटकर 945 करोड़ पर आया है, लेकिन मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था कि इस क्वार्टर में Q2 में कंपनी प्रॉफिट दिखाएगी और वहां पर एक्सपेक्टेशंस क्लियरली मिस हुई है। 250 करोड़ के प्रॉफिट की उम्मीद के मुकाबले 945 करोड़ का घाटा हुआ है। तो ये इनफैक्ट दूसरा और ये सबसे बड़ा डिसअपॉइंटिंग फैक्टर है। इबिटा लेवल पर भी अगर आप ध्यान देंगे तो स्थिति यही देखने को मिली है। 5,572 करोड़ का इबिटा आया है, हालांकि एक्सपेक्टेशन थी 8,000 करोड़ के ऊपर का देखने को मिलेगा। मार्जिन्स पर अगर आप आए, 10% की एक्सपेक्टेशन थी, मार्जिन बढ़ा है, लेकिन सिर्फ यहाँ पर 40 बेसिस पॉइंट का ही इजाफा कंपनी दिखा पाई है। एक्सपेक्टेशन था 10% के ऊपर के मार्जिन्स का, तो जो उम्मीद थी उससे काफी फीके नतीजे, उसके मुकाबले बहुत ही कमजोर नतीजे आए हैं। अब एक और चिंता है, नेट डेट का आंकड़ा भी दूसरी तिमाही में काफी ज्यादा बढ़ गया है। ये आया है लगभग 60,000 करोड़ के आसपास, 59,900 करोड़ पर नेट डेट कंपनी का आकर खड़ा हुआ है। अब यहाँ पर जेएलआर के रेवेन्यू पर अगर आप फटाफट ध्यान डालें तो 36% तक का इजाफा ईयर ऑन ईयर देखने को मिल रहा है। इबिटा 10% के आसपास मार्जिन्स हैं, लेकिन क्वार्टरली बेसिस पर यहाँ पर 230 बेसिस पॉइंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ईयरली हमने देखा है 3% का इजाफा जरूर बनता हुआ दिखाई दिया है। यहाँ पर नेगेटिव फ्री कैश फ्लो की आंकड़ा करीब 15 मिलियन डॉलर के आसपास है, एडवर्स वर्किंग कैपिटल एनवायरनमेंट के चलते। हालांकि कंपनी ये कहती है कि डिमांड मजबूत है और सेकेंड हाफ में होपफुली स्थिति बेहतर होती हुई दिखाई देगी, लेकिन ग्लोबल एनवायरनमेंट को लेकर अनिश्चितता कायम है। सप्लाई साइड चैलेंजेस थे, होपफुली आगे चलकर वो सेमीकंडक्टर वाली स्थिति आयन आउट होती हुई दिखाई देगी, इसकी उम्मीद है। ये उम्मीद कर रहे हैं कि जेएलआर की तरफ से फोकस आगे बेहतर पार्टनरशिप्स पर रहेगा। सेकेंड हाफ में एक्सपेक्टेशन है कि कुछ पिकअप देखने को मिलेगा, स्पेशली जेएलआर का प्रोडक्शन और वॉल्यूम में पिकअप की उम्मीद कंपनी ने लगा रखी है। और एक और अपडेट टाटा मोटर्स के लिए, कंपनी ने डिसाइड कर लिया है कि ये यूएस मार्केट से अपना एडीआर दरअसल डीलिस्ट कराएंगे।
ओके, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ एक्चुअली जो हर्षिता बोल रही थी आशीष, एक और चीज़ है कि देखिए मार्केट बहुत स्मार्ट है। आप एक बार जरा ईयर टू डेट चार्ट लेकर आइए ऑटो इंडेक्स को, उसको कंपेयर कीजिए टाटा मोटर्स से। टाटा मोटर्स इकलौता एक स्टॉक है जो अंडर परफॉर्म कर रहा है।
अंडर परफॉर्म करिए।
बाकी सारे के सारे जो डोमेस्टिक फेसिंग स्टॉक्स हैं उन्होंने ज़बरदस्त तेज़ी दिखाई है।
टाटा मोटर्स का ये तो खैर वेडनेसडे का चार्ट है, लेकिन आ, आप ईयर टू डेट चार्ट देखेंगे तो
एक काम है, मारुति के टाटा मोटर्स प्लॉट कर दीजिए तो भी समझ में आ जाएगा आपको।
हाँ मतलब मा, मारुति से या किसी ऑटो इंडेक्स से, मारुति तो खैर थोड़ा सा अनफेयर हो जाएगा क्योंकि हम सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्मर या टीवीएस भी अनफेयर हो जाएगा।
ऑटो इंडेक्स से कर दीजिए जैसा ठीक लगे। हाँ अलग, हाँ हाँ तो ऑटो इंडेक्स, हाँ ठीक है।
मैं इंडेक्स के साथ ही कंपेयर कर लेते हैं। इंडेक्स के साथ कंपेयर करने में आप कोई एक वो नहीं कर रहे हैं, कोई जाति नहीं कर रहे हैं किसी के साथ, तो इसके लिए ये ये टाटा मोटर्स है बारह महीने का और ये देखिए ये ऑटो इंडेक्स है।
हम्म हम्म ये आ
चौबीस परसेंट ऑटो इंडेक्स भागा है, आठ परसेंट टाटा मोटर्स गिरा है, मतलब बत्तीस परसेंट का रिलेटिव अंडर परफॉर्मेंस है। और अगर इंडिविजुअल स्टॉक के साथ कंपेयर कर लेंगे तो खैर अलग ही लेवल का अंडर परफॉर्मेंस है। मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती कि पिछले साल टाटा मोटर्स ने जो गाइडेंस दी थी जेएलआर को लेकर, इतनी बड़ी बड़ी बातें बोली थी, वो बोलने की ज़रूरत थी क्या उस एनवायरनमेंट में? थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कुछ कंपनियों को थोड़ा स्पेशली अगर आपका ग्लोबल बिजनेस है थोड़ा शांत रहना चाहिए। अब जैसे आप वो पहले बोल रहे थे पाँच परसेंट ईबिट मार्जिन आएंगे, अब बोल रहे हैं कि हम ब्रेक इवन करेंगे सिर्फ, ठीक है।
हम्म
वो पहले बोल रहे थे कि ये हमारे जो फ्री कैश फ्लो है वो इतने होंगे, अब बोल रहे हैं कि शायद इतने नहीं होंगे।
तो नेगेटिव हो गया उल्टा अभी तो हाँ।
हाँ, तो जरूरी नहीं है ना कि आपको हर चीज़ थोड़ा सा आप बोल दिए कि देखिए ये हमको लग रहा है कि एनवायरनमेंट अनसर्टेन है। इसके लिए टाटा मोटर्स की तरफ से ना मुझे बहुत डिसअपॉइंटमेंट है, क्योंकि coming from the house of Tata ये जो है थोड़ा सा मार्केट को एक लगेगा कि शायद वो जो तेज़ी हो गई थी बहुत ज़्यादा हो गई थी आशीष। एक बार वो जो चंद्रा जी की स्टेटमेंट आई थी उसके बाद एक ज़बरदस्त तेज़ी आई थी टाटा मोटर्स में, री रेट हुआ था टाटा मोटर्स बहुत ज़्यादा, मुझे लग रहा है उसमें बहुत ज़्यादा मेरे गेन्स हो गए थे और अब पूरा का पूरा साल ये वापस, और ये एक सिक्लिकल स्टॉक है, इसमें हर बार आपने नोटिस करा होगा इस तरीके की साइकिल्स घूमती रहती हैं टाटा मोटर्स में।
हम्म हम्म और ये बड़े बड़े झटके भी रिजल्ट में आमतौर पे रह रह के देता रहता है। झटका तगड़ा है, साढ़े नौ सौ करोड़ का घाटा, जेएलआर के मार्जिन 230 बेसिस पॉइंट घट जाते हैं, क्यू ऑन क्यू जेएलआर का नेगेटिव कैश फ्लो होता है। और एक और चीज, इन सब के चलते खामियाजा देखिए, वापस डेट तगड़ा पाइल अप होता हुआ इस कंपनी। ये तो अभी ब्रोकरेजेस के रडार पे तो नहीं आया ना अभी, तो मेरे ख्याल से वो कॉन कॉल बची है।
हाँ बची है। और एक सीएलएसए की जो नोट आई है ब्रोकरेजेस की, वो है आउट परफॉर्मर कॉल है।
हाँ
इन्होंने टारगेट बढ़ा के 490 कर दिया है। इनको लगता है कि जो जेएलआर का परफॉर्मेंस है Q2 में थोड़ा बहुत बेटर था, क्योंकि ज़्यादा करके जो डिसअपॉइंटमेंट हुई वो हुई डोमेस्टिक कारोबार में। लेकिन जैसे अनुज एक फेयर पॉइंट बता रहे थे ना, Q1 जब पिछले जो क्वार्टर की अर्निंग्स कॉल में मैनेजमेंट ने बात की तो उन्होंने कहा कि हमारा एबिट मार्जिन 4% से ज़्यादा रहेगा। पिछले क्वार्टर Q1 में वो नेगेटिव था, ये क्वार्टर में 1% था। अभी भी अगर हम देखें तो मीडिया कॉल में उन्होंने कहा कि सेकेंड हाफ में हम पॉजिटिव एबिट दिखाएंगे, हमारा गाइडेंस ठीक है। एक बिलियन पाउंड की फ्री कैश फ्लो की बात की थी, लेकिन पिछले क्वार्टर कहा था कि चिप शॉर्टेज इंप्रूव हो रही है। ये क्वार्टर में उन्होंने फिर से कहा कि भाई नहीं, चिप शॉर्टेज की वजह से थोड़ा बहुत प्रोडक्शन लॉस हो रहा है, प्रेशर आ रहा है मार्जिन पे, टाई अप कर रहे हैं। तो जो, जो गाइडेंस है मैनेजमेंट की एबिट मार्जिन की जेएलआर को लेके, उस पे शायद मार्केट को बिलीफ नहीं हो रहा है। शायद सेकेंड हाफ में भी अगर आप देखें वो कमिट कर रहे हैं 4% से लेके 6% की बैंड में एबिट मार्जिन रहने चाहिए आगे चलते हुए, वो थोड़ा बहुत मुश्किल लग रहा है शायद स्ट्रीट।
चलिए देखते हैं टाटा मोटर्स कैसे
टाटा मोटर्स पे अगर हम देखें तो ऑटो जो सेक्टर है वो ग्रेजुअली अब इमर्ज होता हुआ दिख रहा है, तो यहाँ पे भी पोजिशनल ट्रेड क्रिएट किया जा सकता है। थोड़ा सा डीप यहाँ पे स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, 420 के आसपास एक स्टॉप लॉस मेंटेन करें और पोजिशनली 470-75 तक का टारगेट होगा।
चलिए ठीक है, अब बिग वॉल की तरफ चलते हैं और मार्केट ओपनिंग की तैयारी करते हैं।